YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
और अब बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। बहुजन समाज पार्टी की खामोशी और समाजवादी पार्टी के महागठबंधन फॉर्मूले के तहत कांग्रेस के लिए दो सीट छोड़ने के ऐलान के बीच देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश की सभी 80 लोकसभा सीटों पर चुनावी मैदान में उतरने का अब मन बना लिया है और इसके लिए तैयारियां भी शुरू कर दी है। साल 2019 के आम चुनाव में बीजेपी के खिलाफ बड़े दलों का महागठबंधन बनाने की कवायद में जुटने के बाद अब कांग्रेस अकेले दम पर चुनाव मैदान पर उतरने को बेकरार दिख रही है। कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता ने कहा कि पार्टी के ज्यादातर नेता वैसे भी समाजवादी पार्टी के साथ हाथ मिलाने को लेकर रजामंद नहीं थे। हालांकि बसपा के साथ गठबंधन किया जा सकता था, लेकिन बसपा अध्यक्ष मायावती की योजना अधिकतम सीटों पर पार्टी उम्मीदवारों को खड़ा करने की थी, ताकि त्रिशंकु लोकसभा के हालात में प्रधानमंत्री के तौर पर उनका दावा ज्यादा पुख्ता हो सके। जिसके बाद अब कांग्रेस ने सभी 80 लोकसभा सीटों पर लड़ने के लिए अब अकेले ही कमर कस ली है। वहीं सपा से निष्कासित और राज्यसभा सांसद अमर सिंह ने एक बार फिर सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव पर बड़ा हमला बोला है। अमर सिंह ने कहा कि पिता की बात को दरकिनार कर महागठबंधन में शामिल होना अखिलेश यादव विनाश काले विपरीत बुद्धि वाली कहावत को चरितार्थ कर रहे हैं। वहीं बंगले विवाद पर अमर सिंह ने कटाक्ष करते हुए कहा कि बंगले में स्विमिंग पूल नहीं, गायों भैंसों के नहाने के लिए तालाब था। अमर सिंह ने आजम खान के संबंधी पर बहू द्वारा लगाए गए शोषण के आरोपों पर चुटकी लेते हुए कहा कि आजम ने जया प्रदा समेत कई दूसरी महिलाओं की इज्जत नहीं की, जैसी करनी वैसी भरनी, आज उसका नतीजा उनको भुगतना पड़ रहा है। उनके ही बहू उन पर इतने गंभीर आरोप लगा रही है। तो आपको बता दें, अखिलेश पर अब अमर का वार हुआ है, जहां पर उन्होंने बंगले विवाद पर तंज कसा है। उन्होंने कहा कि बंगले में स्विमिंग पूल नहीं बल्कि गायों और भैंसों को नहलाने के लिए तालाब था। साथ ही उन्होंने कहा कि जैसी करनी वैसी भरनी। उन्होंने कहीं ना कहीं जो गठबंधन अखिलेश यादव के द्वारा जिसकी नीति को अपनाया जाता है उस पर सवाल खड़े किए हैं और ये कहा है कि उनको कि उनकी बुद्धि कहीं ना कहीं कम रह चुकी है। आजम खान पर उन्होंने हमला बोला है और अखिलेश पर भी उन्होंने वार किया है और विनाशकाली विपरीत बुद्धि करार दिया है। आपको बता दें कि बंगले विवाद पर उन्होंने तंज कसा है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि जिनकी घर की बहू उन पर ही आरोप लगाए, वो जैसी ही करनी वैसी ही भरनी का फल होता है।